गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं dr.V.k.mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. आज हम अपनी gastro liver hospital की जो एजुकेशनल इनिशिएटिव है, आज बात करेंगे gallbladder cancer के बारे में। जैसा आप जानते हैं कि नॉर्दर्न इंडिया में जो गॉलब्लैडर का cancer है is quite common. Gallbladder का cancer कुछ उस तरह की प्रॉब्लम है जो हमारे सामने बहुत डिलेमा उत्पन्न करती है कि वास्तव में इसका ट्रीटमेंट कैसे किया जाए और क्या किया जाए। आज हम बात करेंगे gallbladder cancer के बारे में। Now gallbladder का cancer क्या है? जो गॉलब्लैडर का cancer है बेसिकली ये वो cancer है जो गॉलब्लैडर में ही शुरू होता है। ये बेसिकली जो गॉलब्लैडर है, गॉलब्लैडर वो अंग है जो हमारा राइट कॉस्टल मार्जिन के नीचे होता है या दाईं तरफ की पसली के नीचे होता है, ये लीवर के नीचे होता है। ये बेसिकली इसका काम इतना है कि जो लीवर पित्त बनाता है या बाइल बनाता है वो पित्त की नली से होता हुआ गॉलब्लैडर में आता है, गॉलब्लैडर में स्टोर होता है और जब हमें जरूरत होती है या जब हम खाना खाते हैं तो उसको डाइजेशन के लिए जो हमारा गॉलब्लैडर है ये कॉन्ट्रैक्ट करता है, इन बाइल को निकाल के हमारी इंटेस्टाइन में भेजता है। इसका मतलब ये है कि जो गॉलब्लैडर है वो बाइल को स्टोर करने का काम करता है और जब हमें जरूरत होती है तो हमारी इंटेस्टाइन में बाइल डक्ट के थ्रू जो बाइल है, जो बहुत इंपॉर्टेंट डाइजेस्टिव जूस है, उसे भेजता है, क्योंकि बाइल के बिना खाने को नहीं पचाया जा सकता। नाउ अगर हम देखें तो जो गॉलब्लैडर कैंसर है वैसे तो दुनिया में इतना कॉमन नहीं है, लेकिन ऐसा देखा गया है कि जो गैंगेटिक बेल्ट है या गंगा का कछार है, जिसमें हम जिस एरिया में रहते हैं पर्टिकुलरली उत्तर प्रदेश में, या वो एरिया जो गंगा के किनारे हैं, चाहे वो बिहार का एरिया हो, चाहे वेस्ट बंगाल का एरिया हो या northern part of the country हो, इसमें जो गॉलब्लैडर का cancer है वो बहुत कॉमन है। एक और देश है चिली, वहां भी गॉलब्लैडर का cancer काफी कॉमन है। गंगा के कछार में गॉलब्लैडर का cancer कॉमन क्यों है, ये इसका कारण अभी तक समझ में नहीं आया। लेकिन ये बात सही है कि अगर आप कुछ ऐसा करें जिसके चलते गॉलब्लैडर का cancer बहुत अर्ली स्टेज में डिटेक्ट किया जा सके तो इसके क्योर की संभावना ज्यादा है। लेकिन अगर गॉलब्लैडर का cancer एडवांस्ड हो जाता है तो इसके ट्रीटमेंट के जो ऑप्शंस हैं वो बहुत कम हो जाते हैं, एंड अगर ऑप्शंस बहुत कम हो जाते हैं तो इस बीमारी से निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है। ये बहुत दुविधा की बात है कि समहाउ हमारे देश में, पर्टिकुलरली नॉर्दर्न इंडिया में, पर्टिकुलरली उत्तर प्रदेश में, जो गॉलब्लैडर कैंसर है वो हमेशा लेट स्टेज में डॉक्टर्स के पास में आता है और जिस स्टेज में आता है वास्तव में उसमें जो ट्रीटमेंट है उसके बहुत सारे ऑप्शंस पेशेंट्स को नहीं दिए जा सकते हैं। इसलिए मेरा ऐसा मानना है कि जो जानकारी आगे हम डिस्कस करने वाले हैं इस पे आप ध्यान दें, ताकि इस बीमारी को बहुत शुरुआत में ही अगर कोई रिस्क फैक्टर है या आपको लगता है उस तरह की चीज है तो उसको पहचाना जा सके, क्योंकि अगर ये थोड़ा सा एडवांस्ड हुआ तो फिर उसमें ट्रीटमेंट कराने से भी बहुत ज्यादा आपको फायदा नहीं होगा।
नाउ जो ट्रीटमेंट, जो गॉलब्लैडर कैंसर है उसको पहचानना मुश्किल है। पहचानना मुश्किल इसलिए है क्योंकि शुरुआती फेज में ये कोई साइंस एंड सिम्टम्स नहीं देता है, कुछ भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, ये अंदर ही चलता चला जाता है। नाउ कुछ ये उस तरह के एरिया में होता है, इन द सेंस कि दाईं तरफ पसली के नीचे, तो ये बिना किसी उसके आगे बढ़ता चला जाता है और आपको कोई सिम्टम्स नहीं आते हैं। इनफैक्ट ये बहुत कॉम्पैक्टली प्लेस्ड होता है, तो चूंकि ये कॉम्पैक्टली प्लेस्ड होता है तो बहुत आसानी से ये लिवर के अंदर फैल सकता है, बहुत आसानी से पित्ती की नली में फैल सकता है, बहुत आसानी से ये खाने की थैली के एरिया में फैल जाता है। विज्ञान ऐसा मानती है कि अक्सर जब ये फैल जाता है, चाहे वो लिवर में हो चाहे पित्ती की नली में हो, तभी गॉलब्लैडर कैंसर पकड़ में आता है। तो इसलिए छोटे-छोटे जो सिम्टम्स हैं या कोई रिस्क फैक्टर्स हैं उन पे आपको ध्यान देने की जरूरत होती है, ताकि अगर गॉलब्लैडर का कैंसर है तो उसे शुरुआती फेज में ही पहचाना जा सके। पर्टिकुलरली आप अगर गंगा के कछार में रहते हैं, अगर आप जो है इस एरिया में हैं जहां की गॉलब्लैडर का कैंसर बहुत कॉमन है, तो आपको बहुत छोटे-छोटे सिम्टम्स हैं उन पर जरूर ध्यान देने की जरूरत है। नाउ ऐसे क्या सिम्टम्स हैं जो गॉलब्लैडर लेके कैंसर लेके आता है? जो पहला सिम्टम है वो है दर्द। जो दर्द होगा वो नाभि से ऊपर की तरफ होगा, कभी-कभी दाईं तरफ यहां भी हो सकता है। ये जो दर्द है ये पीछे की तरफ भी फैल सकता है। ये दर्द आपको कंधे के ऊपर भी महसूस हो सकता है। ये दर्द 24 घंटे हो सकता है, ये दर्द खाली पेट पर भी हो सकता है। कभी ऐसा भी देखा जाता है कि अगर आप खाना खाते हैं तो आपका ये दर्द प्रोनाउंस हो जाता है। ये दर्द कंटिन्यूअसली बोरिंग नेचर का दर्द होता है, या अंदर ऐसा लगता है कोई चीज जो है ना चुभी हुई है जो दर्द की जा रही है। अगर आपको दर्द लंबे समय से इस तरफ के एरिया में परसिस्ट कर रहा है, इन पीछे की तरफ जा रहा है, तो मेरा ऐसा मानना है कि आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट कराने की जरूरत है कि कहीं आपके गॉलब्लैडर में कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है। नाउ द सेकंड इज कि इसके अलावा अगर आपका पेट फूल रहा है, क्योंकि जैसे जैसे गॉलब्लैडर में कैंसर होगा तो ट्यूमर बढ़ेगा, ट्यूमर बढ़ेगा तो गांठ बढ़ेगी। अगर ट्यूमर बढ़ रहा है, गांठ जैसी बढ़ रही है, तो आपका पेट जो ना फूलना चालू हो जाएगा। कभी गॉलब्लैडर का कैंसर पेट के अंदर पानी छोड़ देता है तो भी आपका पेट जो ना बढ़ना चालू हो जाएगा। तो अगर आपको दाईं तरफ के इस एरिया, एरिया में दर्द रहता है और आपका पेट बहुत फूलना चालू हो गया है, साथ में जी भी मिचलाता है, मेरा ऐसा सोचना है कि आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने की जरूरत है। अगर आपको पीलिया हुआ और उस पीलिया के साथ में आपके जो लेट्रिन है या स्टूल है वो व्हाइट कलर के हो गए हैं, आपको पूरे शरीर में खुजली होने लगी है, ये तीन ऐसे संकेत हैं जो इस चीज का संकेत देते हैं कि ये सामान्य पीलिया नहीं है। इसका मतलब यह है कि ये पीलिया पित्ती की नली में रुकावट के कारण है। जो पित्ती की नली में रुकावट के चलते पीलिया होगा उसमें खुजली आएगी, पीलिया आएगा और आपकी जो लेट्रिन है उसका रंग व्हाइट हो जाएगा। अगर आपको इस तरह का पीलिया है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से संपर्क करने की जरूरत है।
नेक्स्ट, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपने कोई प्रयास नहीं किया उसके बावजूद भी आपका वजन तेजी से गिरता चला जा रहा है, आपका जो है ना फैट गायब होता चला जा रहा है, आपकी मांसपेशियां जो है ना सिकुड़ती चली जा रही हैं, इसका मतलब यह है कि कोई ना कोई प्रॉब्लम ऐसी है जो आपकी कैटाबॉलिक स्टेट को बढ़ाई हुई है और उसके चलते आपका वजन गिर रहा है। अगर ऐसा है तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने की जरूरत है। इसका मतलब दर्द, abdominal distension, jaundice and weight loss, ये उस तरह के सिम्टम्स हैं जिन पे आपको ध्यान देने की जरूरत है। कुछ अनकॉमन सिम्टम्स आ, आ सकते हैं। आपको बुखार आना शुरू हो सकता है, आपको उल्टियां आना शुरू हो सकती हैं, क्योंकि अगर खाने की थैली में I mean liver gallbladder cancer फैलेगा तो वॉमिटिंग आने लगेंगी। समहाउ ऐसा देखा गया है कि गॉलब्लडर कैंसर में जो भूख है वो काफी देर तक प्रिजर्व रहती है, तो इसलिए भूख बहुत देर में जो ना आपकी गायब होती है। तो अगर भूख आपकी गायब हुई है, आपको वॉमिटिंग हो रही है और फीवर आने लगा है, तो भी गॉलब्लडर कैंसर जो ना डाउट में आ जाता है। मेरा ऐसा सोचना है कि आपको इन चार चीजों पर ध्यान देने की जरूरत है। इसका मतलब है कि अगर आपको दाईं तरफ दर्द है, आपका अगर वेट लॉस हो रहा है, आपको अगर जॉन्डिस हुई या आपका पेट बड़ा हो रहा है, अगर ये सब सिम्टम्स आ रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने की जरूरत है। नाउ आगे देखिए कि क्या कारण है जिससे गॉलब्लडर का कैंसर होता है। नाउ सही बात यह है कि आज तक ये क्लियर नहीं है कि गॉलब्लडर का कैंसर क्यों होता है। जो गॉलब्लडर का कैंसर है, गॉलब्लडर के अंदर की जो सतह होती है उसमें जो कोशिकाएं होती हैं उन कोशिकाओं में बेसिकली शुरू होता है। जो अंदर की कोशिकाएं होती हैं वो कॉलमनर सेल्स होती हैं। चूंकि ये कॉलमनर सेल्स होती हैं तो ये जो कैंसर होता है गॉलब्लडर में, ये एडिनोकार्सिनोमा होता है। जो गॉलब्लडर कैंसर है वो बेसिकली एडिनोकार्सिनोमा है। ऐसा माना जाता है कि गॉलब्लडर के अंदर की जो सतह की जो कोशिकाएं हैं, over a period of time किसी भी इरिटेशन के चलते उनमें म्यूटेशन होने लगता है। जो उनका डीएनए है उसमें म्यूटेशन हुआ और जैसे ही म्यूटेशन होता है तो ये बेसिकली एबनॉर्मल रूप से बढ़ना शुरू हो जाती हैं। जैसे ये बढ़ती चली जाती हैं तो ट्यूमर की शक्ल ले लेती हैं। जो ट्यूमर बनता है वो गॉलब्लडर के अंदर भी फैलता है, गॉलब्लडर के बाहर भी फैलता है। और एक बार जो ना बाहर फैलने लगा तो ये पित्ते की नली, लिवर, खाने की थैली या नियर बाय किसी भी ऑर्गन में फैल सकता है। तो over a period of time over growth, ये जो सेल्स हैं जो कि बिल्कुल कंट्रोल के बाहर हो गई हैं, वो ट्यूमर की शक्ल में आगे जो है ना प्रॉब्लम क्रिएट कर देती हैं। जब भी गॉलब्लडर कैंसर की बात होती है तो एक मिलियन डॉलर क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है और हमेशा सामने आएगा कि क्या गॉलब्लडर में जो स्टोन है ये बेसिकली कैंसर करते हैं। ये क्वेश्चन हमारे सामने हमेशा आता है एंड मैं ऐसा मानता हूं कि क्वेश्चन आपके दिमाग में भी आना चाहिए क्योंकि ये बड़ा लॉजिकल क्वेश्चन है। क्या गॉलब्लडर में जो स्टोन है वो कैंसर बनाते हैं? प्रॉब्लम यह है कि अभी तक इसका कोई फाइनल आंसर नहीं है, लेकिन कुछ तथ्य हैं जो आपको समझने की जरूरत है। अगर गॉलब्लडर के कैंसर को हम देखें तो 95% पेशेंट्स में अगर कैंसर है तो साथ में स्टोन भी दिखाई देंगे।
नंबर टू, जिन एरियाज में गॉलब्लैडर स्टोन्स ज्यादा कॉमन है तो उन्हीं एरियाज में गॉलब्लैडर का cancer भी ज्यादा कॉमन है। अगर हम इस गैंगेटिक बेल्ट को देखें, नॉर्दर्न इंडिया को देखें, तो यहीं गॉलब्लैडर स्टोन्स भी हैं, यहीं gallbladder cancer भी है। लेकिन विज्ञान ये नहीं मान अभी तक समझ पाई है कि जो गॉलब्लैडर में स्टोन्स हैं they are the cause of cancer या वो जस्ट को एग्जिस्टिंग है। तो इसलिए इसका कोई आंसर नहीं है। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि समय के साथ जिस ढंग से विज्ञान रिसर्च करती चली जा रही है, इसका answer over a period of time आ जाना चाहिए, क्योंकि विज्ञान ऐसा मानती है कि गॉलब्लैडर में अगर cancer है और वो आपको कोई सिम्टम नहीं कर रहा है तो शायद आप इंतजार कर सकते हैं। लेकिन अगर नॉर्दर्न इंडिया में रहते हैं, गैंगेटिक बेल्ट में रहते हैं, जहां cancer का इंसिडेंस ज्यादा है, तो ये जो फैक्ट है या ये जो रिकमेंडेशन है मे not be true. अगर आप इस एरिया में रहते हैं या आपको गॉलब्लैडर में स्टोन आइडेंटिफाई होता है तो शायद उस स्टोन को निकलवाना ही आपको गॉलब्लैडर के जो cancer होने की जो रिस्क है उस रिस्क से शायद बाहर रखने का एक सुरक्षित तरीका है। तो इस एपिसोड में हमने देखा कि गॉलब्लैडर का cancer क्या है, हमने ये देखा कि गॉलब्लैडर का cancer कितना जो ना कॉमन है और इसके क्या कॉजेज हैं। इसके बाद हम आगे देखेंगे कैसे इसे पहचाना जाता है एंड इसको जो है ट्रीटमेंट के क्या ऑप्शंस हैं। Thank you very much.